हाँ प्रणाम वालेकुम चचा। राजीव ध्यानी लखनऊ से। अरे हाल क्या है, लॉकडाउन से थक गए हैं। अरे आग लगे आपके कान में, बिक नहीं गए हैं, थक गए हैं। अरे सॉरी क्या होता है भाई? हम इज़्ज़त वाले आदमी हैं। नहीं, बिक गए क्या मतलब? हमें टीवी वाला बेगैरत रेंटल मुल्ला समझ लिया है आपने। अमा आप रेंटल मुल्ला नहीं जानते, यह भी बताना पड़ेगा। अच्छा टीवी डिबेट जानते हैं? पैनल? अमा छोड़िए, टीवी खोलिए तब बताएँ। खोल लिया? क्या आ रहा है? Cartoon channel. छोड़िए यार, यहाँ पूरी जनता कार्टून बनी हुई है, आगे बढ़िए। क्या आ रहा है? आज का गुंडा राज। अब इसके लिए टीवी क्या खोलना है, आँखें खोल लीजिए। <laughs> हाँ, आगे बढ़िए। अंधा कानून? हाँ वो तो देख ही रहे हैं आप। न्यूज़ चैनल लगाइए, न्यूज़ चैनल। हाँ, और उसमें भी वो वाला चैनल जहाँ से या तो विज्ञापन की आवाज़ आए या फिर मारो मारो काटो काटो की आवाज़ आए। हाँ अच्छा मिल गया। बताइए कौन कौन बैठे? मूछ वाले अंकल जी हैं? मूछों वाले अंकल जी? अरे वो अंकल जी नहीं हैं, आर्मी के रिटायर्ड जनरल हैं। हाँ, चैनल पे ऐसे गुस्से में रहते हैं, लगता है आज ही पाकिस्तान पे हमला करके बलूचों को आज़ाद करवा लेंगे। हाँ, फिर थोड़ी देर में स्टूडियो से निकलते हैं, गोल्फ क्लब चले जाते हैं। नहीं नहीं, ये पार्टी के ऑफिशियल प्रवक्ता नहीं है। हाँ, काम वही करते हैं। और कौन बैठा है? चमकीले कपड़े, दर्जन भर अंगूठी, आठ माला और तीन तिलक एक साथ। अमा कायदे से नाम लीजिए, ये फर्जी पीठाधीश्वर दंगानंद जी महाराज हैं। हाँ फर्जी हैं, बिल्कुल फर्जी हैं। असली वाले तो साधना में लगे हैं, जन कल्याण में लगे हैं। हाँ ये फर्जी वाले यहाँ पे हैं टीवी पे। क्या कह रहे हैं? एक लुच्चा सा आदमी बैठा हुआ है। सही बताइए, लुच्चा है कि टुच्चा है? अरे नहीं, ये पार्टी बकबकता है, और सॉरी प्रवक्ता है। हाँ, भारतीय दंगा पार्टी का प्रवक्ता। हाँ, और कौन? एक प्रोफेसर भी है। हाँ हाँ, ये भी उन्हीं का आदमी है। ये पार्टी प्रवक्ता को कवर फायर देता है असल में। कवर फायर नहीं जानते? मैं यार, अच्छा छोड़िए, ये समझिए कि टुच्चा तो टुच्चा ही है, कुछ भी बोल देगा, है ना? तो प्रोफेसर उसकी बकवास को अपनी बकवास से मैनेज बैलेंस कर लेता है। हाँ, और देखिए एक मनहूस सा, हाँ वो भी दिख रहा होगा आदमी, बेचारा सा, हाँ हाँ वही यतीम सा ना, हाँ हाँ, गर्मी में भी गर्म शेरवानी पहन के आया है। हाँ पहचान लीजिए, यही है रेंटल मुल्ला। हाँ, और बताइए, नहीं और कौन दिख रहा है? एक आदमी पिछले दस मिनट से चिल्ला रहा है, लगता है कि अपने कपड़े फाड़ लेगा। पागल? अरे नहीं, वो पागल नहीं है, एंकर है। हाँ, इस चैनल का मालिक भी वही है। अभी पुलिस थाने में बारह घंटे का शो चला के आया है।
अरे कैंसर नहीं, एंकर। हाँ वैसे है तो एक तरह का कैंसर ही, लेकिन बोलते हैं एंकर। हाँ तो अब होता यह है कि शो की शुरुआत यही करता है है ना? अभी आधे घंटे तक ये जो है मुल्ला को और उसकी कौम को गरियाएगा। और मुल्ला खुश। मुल्ला खुश इसलिए हो जाएगा। अच्छा सुनिए, तुकबंदी सुनिए। ना माइक से, ना माला से, ना भाषण से, ना ताली से। अर्ज किया है, न माइक से, ना माला से, ना भाषण से, ना ताली से, रेंटल मुल्ला खुश होता है चैनल वाली गाली से। अरे खुश इसलिए होता है कि एक आदमी से गाली खाने के एक हज़ार मिलते हैं, जितने लोग उतने हज़ार। हाँ हाँ तो अब नंबर आएगा जनरल साहब का सबसे पहले, है ना? वो चिल्लाएँगे, पाकिस्तान उन्नीस सौ इकहत्तर, टैंक, कश्मीर, आर्मी, आतंकवाद, और निशाना होगा मुल्ला की कौम। हाँ मुल्ला खुश, क्यों? हज़ार और पक्के, टोटल तीन हज़ार। फिर बाबा गाली देगा, फिर प्रवक्ता, फिर प्रोफेसर, है ना? कुल पाँच लोग गाली देंगे और पाँच लोगों की गाली के एवज में रेंटल मुल्ला को मिलेंगे पाँच हज़ार। हाँ चचा, तभी तो रेंटल मुल्ला को पाँच हजारी मुल्ला भी कहा जाता है। अब समझे पाँच हजारी मुल्ला का मतलब? हाँ रेंटल मुल्ला, पाँच हजारी मुल्ला एक ही आदमी है। इसी बात पे एक और तुकबंदी सुन लीजिए कि रात के नौ बजते ही चैनल पे आ जाते रोजाना, रात के नौ बजते ही चैनल पे आ जाते रोजाना, नाराज़ जनरल, मुच्छड़ जनरल, नकली साधु, पाँच हजारी मौलाना। हाँ देखो अच्छे वाले जनरल देश के काम में लगे हैं, अच्छे वाले साधु आ, समाज के, देश के धर्म के काम में लगे हैं, अच्छे मौलाना वो जो है लोगों को अच्छी बातें बता रहे हैं। हाँ लेकिन ये गड़बड़ लोग रात के नौ बजते ही चैनल पे आ जाते रोजाना, मुच्छड़ जनरल, नकली साधु, पांच हजारी मौलाना। हाँ पांच हज़ार में गाली खाता है, दस हज़ार में लात भी खा लेगा। हाँ हाँ असल में इसको बुलाते हैं नौ बजे और बाकी लोग इकट्ठा होते हैं साढ़े आठ पे। बाबा, जनरल, प्रवक्ता, प्रोफेसर। फिर एंकर सबको समझाता है कि भैया किसे क्या क्या बोलना है, कौन रोहिंग्या पे बोलेगा, कौन कश्मीरी पंडित पे बोलेगा, कौन नेहरू जी पे बोलेगा, कौन जनसंख्या वृद्धि पे बोलेगा, पूरी घेरेबंदी तैयार हो जाती है। हाँ उसके बाद ये बेचारा, बेगैरत और बेशऊर आदमी नौ से दस तक पूरे प्राइम टाइम में मुसलसल मुतवातिर गालियाँ, सिर्फ़ गालियाँ खाता है। हाँ पाँच हज़ार में अपनी इज़्ज़त नीलाम करवाता है। हाँ बिरादरी की फजीहत करवाता है और देश का माहौल बिगाड़ने में देशद्रोही एंकर की मदद करता है।
क्या करें? अरे करना क्या है, इसका बहिष्कार कीजिए। हाँ, इसकी बात ना सुनिए और चंदा करके हर चौथे पांचवें दिन पांच हजार रुपए का चंदा इकट्ठा करके इसके मनहूस मुंह पे मार दीजिए, है ना। और बाकी डिटेल जानकारी लेने के लिए हमारा जो फेसबुक का पेज है और यूट्यूब का चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, है ना, हमसे जुड़ जाइए। नाम है राजीव ध्यानी, हाँ, और चैनल का नाम है और पेज का नाम है प्रणाम वालेकुम, P R A N A M W A L E K U M, राजीव ध्यानी प्रणाम वालेकुम। हाँ, खोजिए, मिलिए, हाँ, मिलते हैं फिर।